हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम cylinder टॉपिक से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। ये जो क्वेश्चन है CTET Paper-2 में पूछे जा चुके हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि cylinder के कौन-कौन से फॉर्मूले होते हैं और उसको हम किस तरीके से अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पर आपको एक cylinder की फिगर दिख रही होगी, ठीक है। तो यहाँ पर ऊपर जो दिख रहा है हमारा ये रेडियस है, जिसको हम आर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और हाइट को हम स्मॉल एच से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो पहला फॉर्मूला होगा इसका, वो होता है इसका कर्व्ड सरफेस एरिया, जिसको हम बोलते हैं वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल। अब इसके अंदर क्या होता है, ऊपर से खुला होगा ये और नीचे से खुला होगा, तब हम ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, जो कि होता है टू पाई आर एच, ठीक है। सी एस से हम कब यूज़ करेंगे, जब ये cylinder ऊपर से भी खुला हो और नीचे से भी खुला हो, ठीक है। और दूसरा फॉर्मूला हमारा होगा यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया, जिसे हम बोलते हैं कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल। जब दोनों साइड से बंद है तो हमारा टोटल सरफेस एरिया लगेगा, जो कि होता है हमारा टू पाई आर एच प्लस, ऊपर भी सर्कल है नीचे भी सर्कल है, तो यहाँ पर दो सर्कल का एरिया ऐड हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर. इसको अगर हम लिखना चाहें तो two pi r bracket H plus R करके भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये हो गया हमारा दूसरा फॉर्मूला। और तीसरा फॉर्मूला हमारे पास है, अगर एक साइड से ओपन हो और एक साइड से क्लोज हो, तो यहाँ पर जो होगा सरफेस एरिया जो निकलेगा इसका सरफेस एरिया, ये वाला कब लगे, लगेगा, जब एक साइड से खुला हो और एक साइड से बंद हो, तो ये हो जाएगा two pi R H plus pi R square. और चौथा हमारा फॉर्मूला है वॉल्यूम का, ठीक है। वॉल्यूम जो है हमारा इसका होता है पाई आर स्क्वायर एच. तो ये फॉर्मूला हमें याद रखने हैं जब हम cylinder के क्वेश्चन करेंगे। तो एक क्वेश्चन हम करके देख लेते हैं यहाँ पर। तो सिंपल क्वेश्चन है, रेडियस जो हमें है सात सेंटीमीटर दे रखा है, आर हमारा है सेवन सेंटीमीटर और एच जो है वो दे रखा है टेन सेंटीमीटर, ठीक है, ये दे दिया। अब अगर हमें निकालना है इसका curved surface area C S A, तो हमारा फॉर्मूला होता है टू पाई आर एच, ठीक है। तो यहाँ पर हम वैल्यू पुट कर देते हैं, टू इंटू पाई की वैल्यू होती है बाईस बटे सात, आर हमारा सात है और एच हमारा दस है, तो इसको कैंसिल कर दिया, तो यहाँ पर आ गया चवालीस और दस से करेंगे तो चार सौ चालीस सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। ये फॉर्मूला कब लगेगा, जब ये ऊपर से भी खुला हो और नीचे से भी खुला हो। सेकंड है, अगर हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना हो, टोटल सरफेस एरिया, तो फॉर्मूला हो जाएगा two pi r bracket H plus R. तो यहाँ पर two into twenty two by seven, radius सात हो गया, हाइट हमारे पास टेन है और रेडियस सात है, कैंसिल हो गया, तो ये हो जाएगा हमारा फोर्टी फोर इंटू दस और सात को जोड़ेंगे तो सत्रह आ जाएगा। तो चवालीस को सत्रह से करेंगे सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस दो तीस हो जाएगा, गुना चार चार, तो एट फोर सेवन, तो ये हो जाएगा हमारा seven four eight centimetre square. ये हमारा टोटल सरफेस एरिया हो जाएगा। अब अगर हम इसका वॉल्यूम निकालना हो, ठीक है, तो वॉल्यूम जो है वो होता है पाई आर स्क्वायर एच। तो बाईस बट्टे सात आर का स्क्वायर, तो सेवन इंटू सेवन हो गया, एच हमारा दस हो गया, तो इसको कैंसिल कर दिया। तो बाईस को सात से करेंगे तो आएगा one fifty four into ten करेंगे ज़ीरो सेंटीमीटर क्यूब। तो ये जो है हमारा वॉल्यूम हो गया। तो इस तरीके से हम सिलेंडर के ये फॉर्मूले अप्लाई करेंगे। अब कुछ क्वेश्चन देखते हैं। ये जो क्वेश्चन है हमारे सीटेट के ऑनलाइन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, तो ये देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारे पास है, total surface area of right circular cylinder is seven hundred and forty eight centimetre square. ठीक है, तो किसी लंबवृत्तीय बेलन का जो कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल है वो हमें दे रखा है, and circumference of its base, इसके आधार की जो परिधि है वो चवालीस सेंटीमीटर है। Volume of the cylinder is, तो हमें बताना है इस सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होगा। तो यहाँ पर मैं एक छोटा सा सिलेंडर बना लेता हूँ। ठीक है, ये एक सिलेंडर दिया हुआ है और हमें इसमें ये बोला गया है इसका जो टोटल सरफेस एरिया है, टोटल सरफेस एरिया वो दे रखा है seven four eight centimetre square, और सरकमफ्रेंस जो दे रखा है बेस का, बेस सर्कल है, तो इसका जो सरकमफ्रेंस जिसको हम परिधि बोलते हैं, ये हो गया हमारा सरकमफ्रेंस जिसको हम परिधि बोलते हैं, ये दे रखा है हमें चवालीस सेंटीमीटर। ठीक है, तो हमें वॉल्यूम बताना है क्या होगा। तो देखिए हमें यहाँ पर जो है सरकमफ्रेंस दिया हुआ है जो कि होता है हमारा टू पाई आर, चवालीस के इक्वल हो गया। तो यहाँ से two into twenty two by seven into R बराबर चवालीस, तो आर की वैल्यू क्योंकि चवालीस गुना सात ऊपर हो जाएगा और बाईस दूनी चवालीस नीचे आ जाएगा, कैंसिल करा तो आ गया सात सेंटीमीटर। ठीक है, तो इसका जो हमें रेडियस है आर जो है हमें पता लग गया सेवन सेंटीमीटर है। ठीक है, अब यहाँ पर जो दे रखा है इसका टोटल सरफेस एरिया हमें ये दे रखा है, तो यहाँ पर टोटल सरफेस एरिया अगर हम अप्लाई करें तो होता है हमारा two pi R bracket H plus R is equal to दे रखा है सेवन फोर एट। तो two into twenty two by seven R हमारा सात हो गया into H plus seven is equal to seven four eight, सात से सात कैंसिल, तो H plus R H plus seven is equal to seven four eight upon में ट्वेंटी टू।
इंटू टू, तो यहाँ ग्यारह से काटा दो, ग्यारह छः छियासठ और एट, दो से काटा थर्टी फोर, फिर दो से काटा सेवनटीन, ठीक है। तो हमारे पास जो है h plus seven is equal to seventeen है, तो h की वैल्यू तो आ गई सत्रह माइनस सात, दस सेंटीमीटर, ठीक है। हाइट पता लग गई हमें इसकी कितनी है, दस सेंटीमीटर। अब वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम का फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, तो इसका जो वॉल्यूम है वो होगा पाई आर स्क्वायर एच, तो जो कि हो जाएगा हमारा बाईस बटे सात, रेडियस सात है तो दो बार लिख दिया, हाइट हमारा दस है, सात से सात कैंसिल, तो इसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो one fifty four zero centimetre cube, option number पहला इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है, अब इस क्वेश्चन में बोला गया है कि जो वॉल्यूम है सिलेंडर का वो हमारे हमें दे रखा है तीन सौ बावन metre cube, the diameter of its base, diameter आठ मीटर है, तो बताना इसकी डेप्थ, टैंक की जो डेप्थ है, हाइट है, वो क्या होगी। तो यहाँ पर सिलेंडर बना लेते हैं, तो सिलेंडर बनाएंगे हम, तो एक सिलेंडर हो गया है और इसका वॉल्यूम हमें दिया हुआ है और इसका जो डायमीटर है यहाँ से यहाँ तक जो है वो आठ मीटर है, ठीक है। तो इसका जो रेडियस है आर, तो इसका आधा हो जाएगा चार, चार मीटर, ठीक है। तो वॉल्यूम का फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, वॉल्यूम होता है इसका पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। तो पाई की वैल्यू बाईस बट्टे सात हो गया, रेडियस जो है हमें चार दे रखा है तो फोर इंटू फोर, हाइट इसका जो है हमें निकालना है, वॉल्यूम दे रखा है थ्री फिफ्टी टू, तो इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो हाइट जो होगा वो क्या होगा, थ्री फिफ्टी टू। तो देखिए जो लेफ्ट हैंड साइड में नीचे वाला नंबर है वो ऊपर चला जाएगा और जो ऊपर वाले नंबर है वो नीचे आएंगे, तो बाईस, चार और चार, चार से काटा इसे तो चार अट्ठे बत्तीस, तीन गया चार अट्ठे बत्तीस, फिर चार से काटा तो ये हमारा आ गया बाईस, फिर बाईस से काटा पूरा, तो हाइट जो आया इसका वो आया है सेवन मीटर, तो ऑप्शन नंबर सेकंड इसका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, इसमें ये बोला गया है that curved surface area of a right circular cylinder is one third of its total surface area. If radius of cylinder is eight centimetre then the volume of cylinder is. यहाँ बोला किसी लंबवृत्तीय बेलन का जो वक्र पृष्ठीय क्षेत्रफल है उसके कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का एक तिहाई है। यदि बेलन की जो त्रिज्या है वो आठ सेंटीमीटर है तो बेलन का आयतन क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये बोला है कि जो इसका कर्व्ड सरफेस एरिया है सी एस ए जो है वो क्या है, टोटल सरफेस एरिया का वन बाय थर्ड है। वन बाय थर्ड है किसका, टोटल का। टोटल होता है two pi r bracket h plus r, ठीक है। तो इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास जो है सी एस ए होता है two pi r h is equal to ये जाएगा दो बटे तीन पाई आर ब्रैकेट में एच प्लस आर। तो देखिए पाई से पाई कैंसिल, आर से आर कैंसिल, ठीक है। और यहाँ पर जो बचा है दो, ठीक है, तो टू एच, ये जो तीन है इधर आएगा ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा और दो डिवाइड हो जाएगा। यहाँ आ गया हमारा एच प्लस आर आ गया, दो से दो कट गया, three H is equal to H plus R हो गया। एच वाले टर्म को एक साइड करा, three H minus H is equal to R, so two H is equal to R हो गया, ठीक है, two H is equal to R हो गया। अब यहाँ पर जो है रेडियस आर जो दे रखा था हमें आठ सेंटीमीटर, आर हमारा ये था, तो हमारे पास है two H is equal to R, R हमारा एट है, तो एच की वैल्यू आ गई हमारे पास फोर सेंटीमीटर। हाइट हमें फोर सेंटीमीटर पता लग गई। अब निकालना था वॉल्यूम, तो वॉल्यूम का फॉर्मूला लगा देते हैं। वॉल्यूम है हमारा पाई आर स्क्वायर एच, जो हो जाएगा बाईस बटे सात, आर हो जाएगा हमारा आठ है तो आठ गुना आठ और एच हमारा चार हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पर पाई की वैल्यू तो ऑप्शन में पाई में दे रखा है, तो हम पाई को पाई ही रहने देते हैं और इनको मल्टीप्लाई करेंगे, एट एट ज़ा सिक्सटी फोर, उसको चार से करा चार चौक सोलह, चौबीस और एक पच्चीस इंटू टू फिफ्टी सिक्स, दो सौ छप्पन पाई इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, the diameter of a road roller of length one metre is eighty four centimetre. If takes 750 complete revolution to complete to level a ground once, then area of the ground is. एक मीटर लंबे एक रोड रोलर का व्यास जो है वो चौरासी सेंटीमीटर है। यदि मैदान को एक बार समतल करने के लिए उसे सात सौ पचास चक्कर लगाता है तब उस मैदान का क्षेत्रफल क्या होगा। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर जो बोला गया रोड रोलर जो है हमारा इस तरीके से होगा। इसकी लेंथ जो दे रखी है वो दे रखी है वन मीटर और डायमीटर दे रखा है एट्टी फोर, एट्टी फोर सेंटीमीटर। अब आंसर जो हमारा मीटर में है तो हम इन सबको मीटर में कन्वर्ट कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो रेडियस है डायमीटर का हाफ फोर्टी टू हो जाएगा, फोर्टी टू सेंटीमीटर। इसको मीटर में चेंज करेंगे तो सौ से डिवाइड करेंगे जो कि हो जाएगा ज़ीरो पॉइंट फोर टू मीटर। और इसकी जो हाइट है इसके लेंथ के बराबर होगी जो कि वन मीटर है। अब यहाँ पर बोला है इसने कितने कंप्लीट चक्कर कर लगाए हैं, सात सौ पचास। ठीक है, तो एक चक्कर में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, जितना इसका कर्व्ड सरफेस एरिया होगा, C S A two pi R H. ठीक है, तो ये हो जाएगा टू इंटू बाईस बट्टे सात गुना आर हमारा है ज़ीरो पॉइंट फोर टू, हाइट हमारा वन है, सात से काटा zero point six, zero point zero six हो गया। तो ये हो जाएगा चवालीस गुना ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स, चार छः चौबीस, चौबीस और दो छब्बीस, ठीक है, पॉइंट दो के बाद आ जाएगा two point six four metre square. ये आया हमारा एक चक्कर में, मतलब एक रिवोल्यूशन में जब एक चक्कर लगाए तो इतना डिस्टेंस कवर करेगा, ठीक है, इतने एरिया, इतना एरिया जो है वो ग्राउंड का कवर करेगा। बोला है टोटल 750 है, तो इसको हम गुना कर देंगे 750 से गुना कर देंगे 2.64 को, तो इसको मल्टीप्लाई कर लेते हैं। तो 264 को हम मल्टीप्लाई करेंगे 750 से, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, पाँच चौक बीस, तीस दो बत्तीस, दस और तीन तेरह। फिर आप सात से करेंगे सात चौक अट्ठाईस, सात छः बयालीस, दो चवालीस और सात दूनी चौदह और चार अठारह। इन सबको जोड़ेंगे ज़ीरो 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 वन कैरी गया एट नाइन वन, पॉइंट दो के बाद आ जाएगा। तो 1980 जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये थे हमारे सिलेंडर से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि सी टेट एग्जाम में पूछे गए हैं। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.